नमस्का स्टूडेंट स्वागत है आप सभी का मिक्की में चैनल में तो स्टूडेंट इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूँ एक बहुत इंपोर्टेंट लेक्चर है आपका जो माकशीट आपका आया है उसमें आप लोग को परसंटेज निकालना अगर नहीं आ रहा है तो आप लोग को परसंटेज कैसे निकालना है ये मैं इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूँ काफी सारे स्टूडेंट का मेसेज आया था सर हमारा हमारा ये मार्क शीट है आप हमें परसंटेज निकाल के बता दीजिए कितने परसंटेज हमारे हो रहे हैं तो हर स्टूडेंट को मतलब सेपरेटली बताना थोड़ा मतलब हेक्टिक काम था तो इसलिए हमने सोचा क्यों ना इस पे एक वीडियो बना दिया जाया जिससे क्या होगा जो आने वाले स्टूडेंट है जो बीलाइस में अलरेडी मतलब एडमिशर लेने का सोच रहे हैं या जो ले चुके हैं या फिर जिनका अभी अभी हाल फिलहाल में रिजल्ट आया है उनके लिए असानी हो जाया कि उनका परसंटेज जो है वो कैसे मतलब कल्कुलेट किया जाए क्योंकि यहां बहुत सारे चीजे हैं जैसे कि असाइनमेंट हो गया आपका लैब का जो आपने प्रैक्टिकल दिया था उसका हो गया थेरी हो गया आपका इन सब को मिलाके कैसे निकाला जाता है इसको मैं इस वीडियो में कंप्लीट बताने वाला हूँ तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को जाज जादा शेयर करें और आपको फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट वरक्स में जरूर बताएं और आपको भी अगर कोई इसी तरीके का कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट वरक्स में जरूर सला दे हम उस पर जरूर वीडियो बनाएंगे तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं इसमें देखे सबसे पहले हम असाइन्मेंट का नंबर जोड़ते हैं तो जैसे कि आपका बीला टू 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 नाइन तक का पूरा असेमेंट का यहां पर एक बच्चे का यहां पर हमने लेया है जिनका यह मार्क्सिट है अब यहां पर थोड़ा बलर होगा क्योंकि यह थोड़ा क्लियर नहीं दिख रहा है बढ़ा उतना ज्यादा मतलब वह नहीं है आप थोड़ा इस पर अपनी क्वालिटी रेजुशन बढ़ा के देखेग में ऐसे 9 सब्जेक्ट है तो 900 बन गया और इनका टोटल जो मिला है उसका टोटल करने देखिए 540 बन रहा है और 900 900 मतलब टोटल है आउट आफ 900 में से इनको 540 मिला है 9 सब्जेक्ट में तो इसको करके और इंटू करना है 30 से 30 से क्योंकि यह 30% assignment का number जूडता है तो इसलिए यहां से 30 करना किया है तो इसका करके और आपका जब आप केलकुलेट करेंगे अपना भी ऐसे करके तो आपका अलग आएगा आपसे मैं अगर आप मतलब वीडियो अभी देख रहे हैं तो आपसे मैं request करूँगा कि आप pen और paper ले ले और अपना mark sheet को साथ में मेरे साथ साथ आप मतलब केलकुलेट करना सुरू कर दें तो ऐसे करके देखी है यहां पर 18% बन रहा है तो यह हो गया assignment का number I hope आपको समझ में आ गया होगा कि total sum of number upon total number into 30 करना है तो उसके बाद आपका assignment का number आ जाएगा परसेंटेज में आएगा फिर क्या करना है जैसे 224 में देखिए पह इनको मिला हुआ है तो जैसे इनको मिला है 46 & 42 तो इनको हम अलग मतलब पहले इनका निकाल लेंगे क्योंकि जब हम पूरा total करेंगे तो यह फिर शूट जाएगा तो इसको हम अलग तरीके से पहले निकाल लेते हैं तो इसके लिए क्या करेंगे जैसे 46 plus 57 क्योंकि हमने assignment का number तो इसको हमने add करेंगे तो इसको हमने add करेंगे हम सिर लेब वाला और यहां के जो total 3 इनको मिला है उनको add करेंगे ऐसा ही same 229 में 42 plus 40 तो देखें नीचे मैं इसको करके दिखाता हूं देखें 224 की बात करूं तो 46 plus 57 is equal to 103 103 बन रहा है और उसको अगर उसको 2 से करेंगे तो आपका यहां पर पूरा इसका marks मतलब निकल जाएगा practical क्योंकि यह जो होता है आपका 35 नंबर का होता है तो इसलिए यहां पर 2 लगाया है तो आपका 55.5 यह 224 में आया same ऐसे ही रहेगा 229 में भी 42 plus 40 यह 42 जो है आपका lab का नंबर है और 40 आपका 30 का है और is equal to 82 बना और फिर इसमें same 2 से करेंगे तो यहां पर 41 marks मिला तो दोनों का हमने निकाल लिया देखिए 224 का और 229 का अब हमें क्या हुआ 224 और 229 का निकाल लिया तो यह जो last का 57 था यह नहीं रहेगा अब यहां इसके जगह पर क्या आ जाएगा यह आ जाएगा 51.5 और उसके 229 के जगह पर 41 यहां last में जो 40 है last का वहां पर आ जाएगा अब इनको थेरी वाला एड करेंगे अब यह हमारा पूरा हो गया अब थेरी को एड करते हैं देखिए थेरी को हमने एड किया total out of 900 मतलब पूरा 9 subject है तो 100 में से ही पड़ेगा तो total इनका बन रहा है 480 इसमें आप जब एड करें 24 का निकाला था सेम 229 का 40 एड करना 41 एड करना जो अभी हमने निकाला था तो इन पूरे थेरी को एड करके out of कितने में से यह बन रहा है 990 में से 900 में से क्योंकि आपका 900 टोटल होता है उसमें से आप 480.5 यह total है इसको करेंगे और यह 70 क्या है क्योंकि यह 70 नंबर का मतलब आपका हो गया था तो 70 प्लस 30 कितना होता है आपका 100 होता है तो सेम यहाँ पर यह जब करके आप देखेंगे तो यहाँ पर 37.37 परसंटेज बनेगा तो यह total थेरी का हो गया यहाँ परसंटेज अपको एड क्या करना आपको थेरी वाला एड करना है क्योंकि हमने इसको अर् प्लस कर लिया था जब हम total में add कर रहे थे और प्लस आपका assignment का add करना 18 यह दोनों अब देखेंगे इन दोनों को add करेंगे यहाँ पर देख लिए assignment plus theory is equal to total तो assignment plus theory जैसे कि मैं आपको बताया था जो assignment होता हो 30 number का होता है और जो आपका थेरी होता हो 70 number का होता है तो 30 जिसमें आपको 18 मिले थे assignment में और 70 जिसमें 37.37 मिला था तो out of 100 तो यहाँ पे इनको plus करेंगे तो 55.35 ऐसा बन रहा है तो यह देखें कितना असान है calculation करना और इस तरीके से आप अपना फाइनल calculation है इनका 50.55.37 percentage इनके बन रहा है इस तरीके से आप भी अपना जो percentage है आपने जो भी माक्षीट है उसका percentage आप निकाल सकते है इतनी असानी से अगर फिर भी आपको कोई डाउट हो तो आप वीडियो को दो तीन बार देखें और फिर आपको जरूर समझ में आ जाएगा और वीडियो को जास जास सपोर्ट करें तो मिलते हैं आप सब इसे next lecture में तब तक के धन्यवाद